हेलो एवरीवन, दोस्तों आज हम कवर करेंगे william shakespeare का एक और मेजर प्ले जिसका नाम है twelfth night. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे दोस्तों की फैक्ट्स इस प्ले के और इस प्ले की समरी डिटेल में। तो चलिए पहले की फैक्ट्स देख लेते हैं। दोस्तों इस प्ले का फुल टाइटल है twelfth night या और what you will. इसको लिखा गया था सोलह सौ एक में और इसको कहाँ लिखा गया था? इंग्लैंड में लिखा गया था। दोस्तों इसको पब्लिश कराया गया था सोलह सौ तेईस में और इस प्ले का लिटरेरी पीरियड है रेनेसां पीरियड। और इसका दोस्तों जॉनर है कॉमेडी जॉनर है इसका और इसकी सेटिंग रखी गई है इलेरिया नाम के रीजन में। तो चलिए इसकी अब समरी डिस्कस करते हैं। दोस्तों इस प्ले की स्टोरी इलेरिया नाम की जगह की है। ऑर्सिनो नाम का अमीर घर का एक आदमी बेड पर लेटा हुआ सैड म्यूजिक सुन रहा था। दोस्तों वो ओलिविया नाम की लड़की से प्यार करने लगा था, लेकिन वो दोस्तों बहुत दुखी था क्योंकि ओलिविया अभी अपने भाई की मौत का शोक मना रही थी और शादी का कोई प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं कर रही थी। इसी बीच दोस्तों वियोला नाम की एक एरिस्टोक्रेट घर की लड़की अपने भाई सेबेस्टियन के साथ समुद्री जहाज से ट्रेवल कर रही थी, लेकिन दोस्तों तभी वहां एक तूफान आ जाता है और जहाज डिस्ट्रॉय हो जाता है। बहते बहते वियोला इलेरिया स्टेट के किनारे पर पहुंच जाती है, यानी वो इलेरिया पहुंच जाती है। उसे लगता है कि शायद उसका भाई सेबेस्टियन अब जिंदा नहीं है। फिर वह सोचती है कि जिंदा रहने के लिए उसे कोई जॉब ढूंढनी चाहिए, इसलिए वह इधर उधर घूमने लगती है जॉब सर्च में। एक जगह दोस्तों एक आदमी उसे लेडी ओलिविया के बारे में बताता है और कहता है कि शायद उनके यहाँ उसे कुछ काम मिल जाएगा। वियोला दोस्तों यह सुनकर ओलिविया के घर जाती है, लेकिन दोस्तों ओलिविया किसी भी अजनबी से मिलने या उसे काम पर रखने से मना कर देती है। लेकिन वहां दोस्तों वियोला को ड्यूक ऑर्सिनो के बारे में पता चलता है और उसके ओलिविया के लिए प्यार के बारे में भी पता चलता है, यानी ड्यूक ऑर्सिनो ओलिविया से प्यार करते थे। उसे लगता है कि शायद ऑर्सिनो के घर उसे काम मिल जाए। वह दोस्तों भेष बदलकर लड़का बन जाती है और अपना नाम सिसेरियो रख लेती है। वह दोस्तों ऑर्सिनो के घर जाती है और वहां उसे काम पर रख लिया जाता है। धीरे धीरे ऑर्सिनो सिसेरियो की बातों से इम्प्रेस हो जाता है दोस्तों और उसे अपना पर्सनल असिस्टेंट बना लेता है। लेकिन दोस्तों सिसेरियो जो कि वियोला थी ऑर्सिनो से प्यार करने लगती है। एक दिन ऑर्सिनो सिसेरियो को एक लव लेटर देकर ओलिविया के घर भेजता है, लेकिन ओलिविया सिसेरियो को देखकर उससे प्यार करने लगती है। उसे लगता है कि वो एक लड़का है। इस तरह दोस्तों एक लव ट्रायंगल बन जाता है। ऑर्सिनो ओलिविया से प्यार करता था और ओलिवियो सिसेरियो से प्यार करती थी और सिसेरियो जो कि वियोला था असलियत में वो ऑर्सिनो से प्यार करती थी। लेकिन दोस्तों किसी को भी उनका क्रश वापस प्यार नहीं करता था, इसलिए दोस्तों सब अंदर ही अंदर बहुत परेशान और दुखी थे। <laughs> <laughs> अब आगे दोस्तों प्ले में हमें ओलिविया के घर के दूसरे लोगों के बारे में भी पता चलता है। ओलिविया के अंकल सर टोबी भी वहां रहते थे। उन्हें पार्टी और मस्ती मजाक का बहुत शौक था दोस्तों, और वे बहुत ज़्यादा शराब भी पीते थे। अक्सर उनका दोस्त एंड्रयू भी उनसे मिलने आया करता था। वह मन ही मन ओलिविया को चाहता था। उनके अलावा ओलिविया की हेल्पर मारिया और केयर टेकर मालवोलियो भी वहां रहते थे। मालवोलियो दोस्तों बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट था और किसी को भी मस्ती मजाक नहीं करने देता था। मालवोलियो से तंग होकर दोस्तों सब लोग उसे सबक सिखाने के लिए एक प्रैंक करते हैं। वो मालवोलियो को विश्वास दिलाने की कोशिश करते हैं कि ओलिविया उससे प्यार करती है। इसके लिए वो मारियो से मालवोलियो के नाम एक लव लेटर लिखवाते हैं और नीचे ओलिविया का नाम लिख देते हैं ताकि मालवोलियो को लगे कि यह लेटर ओलिविया ने उसके लिए लिखा है। आगे दोस्तों मारिया लेटर में लिखती है कि अगर मालवोलियो उसका प्यार पाना चाहता है तो पीली पैंट पहने, भारी बेल्ट लगाए, हमेशा स्माइल करे और एटीट्यूड में रहे और किसी भी बात का सीधा जवाब ना दे। फिर दोस्तों इस लेटर को मालवोलियो के कमरे में डाल दिया जाता है। जब वह लेटर पढ़ता है तो उसे लगता है कि सच में यह ओलिविया ने लिखा है और शायद वह उससे प्यार करती है। वो दोस्तों उससे शादी के सपने देखने लगता है और सोचता है कि ओलिविया से शादी करके वह नौकर के बजाय मालिक बन जाएगा और फिर सबको सबक सिखाएगा। इसके बाद दोस्तों लेटर में जो करने के लिए कहा गया था मालवोलियो वही करने लगता है। उसके कपड़े देखकर दोस्तों सब लोग हंसते रहते हैं। जब ओलिविया उससे कुछ भी पूछती है तो वह किसी भी बात का ठीक से जवाब नहीं देता। इससे दोस्तों ओलिविया को लगता है कि शायद वह पागल हो गया है। इसी बीच दोस्तों सेबेस्टियन जो वियोला का भाई था वो भी जिंदा होता है, वो मरता नहीं है दोस्तों। लेकिन दोस्तों वह भी मान चुका होता है कि शायद उसकी बहन वियोला अब जिंदा नहीं होगी। घूमते घूमते दोस्तों एक दिन वह भी अपने दोस्त एंटोनियो के घर इलेरिया पहुंच जाता है। एक दिन दोस्तों एंड्रयू देखता है कि सिसेरियो की ओलिविया से क्लोजनेस बढ़ रही है। इससे दोस्तों उसे बहुत जेलेसी होती है और वह सिसेरियो जो कि असलियत में वियोला थी को एक डुअल यानी लड़ाई के लिए चैलेंज कर देता है। सर टोबी दोस्तों सोचते हैं कि इससे बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और वह एंड्रयू को और ज़्यादा उकसाते हैं। ड्यूल के दिन यानी लड़ाई के दिन सेबेस्टियन उधर से गुजर रहा होता है, लेकिन दोस्तों एंड्रयू सोचता है कि वह सिसेरियो ही है क्योंकि सेबेस्टियन की शक्ल दोस्तों सिसेरियो यानी वियोला से बहुत ज़्यादा मिलती थी, क्योंकि दोस्तों दोनों भाई बहन जो थे, और वह उसे लड़ने के लिए उकसाने लगता है। पहले तो दोस्तों सेबेस्टियन को समझ ही नहीं आता कि वह क्या बोल रहा है, लेकिन जब एंड्रयू हद कर देता है तो वह उससे लड़ने लगता है और उसे हरा देता है। तभी दोस्तों ओलिविया वहां पहुंच जाती है, उसे भी धोखा हो जाता है और वह सोचती है कि सेबेस्टियन सिसेरियो ही है। वह उसकी जीत से भी इम्प्रेस हो जाती है और दोस्तों वह उसके सामने शादी का प्रपोजल रख देती है।
सेबेस्टियन दोस्तों फिर से हैरान हो जाता है कि यह सब हो क्या रहा है, लेकिन दोस्तों ओलिविया की खूबसूरती से वह भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाता है और उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेता है। जल्दी दोस्तों वे एक दूसरे से शादी भी कर लेते हैं। दूसरी ओर दोस्तों ऑर्सिना के घर में सोल्जर्स जो हैं वो एंटोनियो को अरेस्ट कर लेते हैं क्योंकि उसका ऑर्सिनो से कोई पुराना झगड़ा था। अभी दोस्तों एंटोनियो वहां सिसेरियो यानी वियोला को देखता है, उसे सेबेस्टियन समझ लेता है। I think आपको अब तक पता लग गया होगा कि सिसेरियो जो है वो असलियत में वियोला ही है। आगे दोस्तों वह उससे कहता है कि उसकी मदद करे, लेकिन दोस्तों सिसेरियो उसे पहचानने से मना कर देता है, जो सच भी था क्योंकि उसने पहले कभी एंटोनियो को देखा ही नहीं था। सोल्जर्स एंटोनियो को खींचकर वहां से ले जाते हैं और वह चिल्लाकर कहता है कि सेबेस्टियन तुम धोखेबाज हो। लेकिन इससे सिसेरियो जो कि वियोला थी उसे हिंट मिल जाता है और वह सोचती है कि शायद उसका भाई सेबेस्टियन अभी जिंदा है। इससे दोस्तों वह बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। ओलिविया दोस्तों ओलिविया के घर में सबको दोस्तों लगता है कि मालवोलियो पागल हो चुका है और एक दिन वह उसे नीचे एक कमरे में कैद कर देते हैं उसकी हरकतें देखकर। लेकिन दोस्तों यह सब उनके प्रैंक का ही एक हिस्सा था। मालवोलियो दोस्तों गुस्से से कहता है कि वह पागल नहीं है, लेकिन सब लोग हंसते हुए वहां से चले जाते हैं। आगे दोस्तों एक दिन ऑर्सिनो और सिसेरियो यानी वियोला ओलिविया के घर उससे मिलने आते हैं। ओलिविया सिसेरियो को देखकर उसे सेबेस्टियन समझती है और पति की तरह उसका स्वागत करती है। दोस्तों यह देखकर दोस्तों ऑर्सिनो गुस्सा हो जाता है और उसे लगता है कि सिसेरियो ने उसे धोखा दिया है और ओलिविया से खुद शादी कर ली है। लेकिन दोस्तों तभी सेबेस्टियन भी वहां आ जाता है। उसे देखकर सिसेरियो अपना भेष उतार देती है और वियोला के रूप में आ जाती है। सब देखते हैं कि वह तो एक लड़की है। वियोला और सेबेस्टियन एक दूसरे को देखकर खुशी से फूले नहीं समाते दोस्तों, और दोनों भाई बहन दौड़कर एक दूसरे को गले से लगा लेते हैं। वियोला को देखकर दोस्तों ऑर्सिनो को एहसास होता है कि वह उससे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और वह उसके सामने शादी का प्रपोजल रख देता है। वियोला उसके प्रपोजल को खुशी खुशी दोस्तों एक्सेप्ट कर लेती है। तभी पता चलता है दोस्तों कि सर टोबी और मारिया ने भी चुपके से शादी कर ली है। इसी बीच दोस्तों उन्हें मालवोलियो की याद आती है और वे नीचे जाकर उसे बाहर निकालते हैं। वह गुस्से में बड़बड़ाता हुआ वहां से चला जाता है और दोस्तों सब लोग उसकी इस हरकत पर हंसने लगते हैं। इसके बाद दोस्तों वेडिंग और सेलिब्रेशंस की तैयारी शुरू हो जाती है और यहाँ पर ये प्ले खत्म हो जाता है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.